हेलो फ्रेंड्स, आज फिर से मेरे वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे क्लास ट्वेल्थ का सब्जेक्ट आपका account है, जो कि Commerce स्टूडेंटों के लिए है। और ये आपका जो Question Paper ये 2017 का है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख लीजिए कि कैसा क्वेश्चन था, किस किस टाइप का क्वेश्चन पूछा हुआ था। और अगर आपको जिस टाइप का क्वेश्चन का सिलेबस आप में नहीं है उसको इग्नोर करिए, और बाकी का तो आपका काम का ही है, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आपको बहुत मदद मिलता है। इससे ये पता चलता है कि आप कितना अभी तक पढ़े हैं, कितना आपका रिवीजन है और किस टाइप का क्वेश्चन पूछता है। तो जितने भी प्रीवियस ईयर का Question Paper है वो सब आपको हमारे चैनल पर मिलेंगे, और साथ ही साथ सभी सब्जेक्ट का आपको मिलेगा Question Paper और उसका solution. ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं और आपको बता देते हैं कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन वगैरह भी आ, सारे सब्जेक्ट का करवाया जाता है, तो उसको जा कर के देखिए। और नेक्स्ट बोर्ड एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन अपलोड किया जा रहा है, तो उसको आप जा कर के देखिए। इस वीडियो में मेरा मकसद है कि आपको क्वेश्चन दिखाएंगे और इसका जो ऑब्जेक्टिव है उसका आंसर बता देंगे, और सब्जेक्टिव का आपको खुद से आंसर करना पड़ेगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देख लीजिए, ये accountancy है, आपका फुल मार्क्स 80 एंड पास, पास मार्क्स जो है 26 है। ठीक है, समय दे रखा है 3 घंटा। यहाँ पर लिखा हुआ है सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। तो क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर ए और बी दो सेक्शन में दिया हुआ है। तो सेक्शन ए में टोटल 10 क्वेश्चन है जो कि एक एक नंबर का है। ठीक है, तो देख लीजिए पहला जो क्वेश्चन आपका लिखा हुआ है ये इंग्लिश में है, इसमें पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है स्पेसिफिक डोनेशन is, चार ऑप्शन दिया हुआ है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट है, हाँ, हिंदी में भी देख लीजिए। इसके बाद सेकेंड क्वेश्चन है, लिखा हुआ है most transactions in non trading concerns are, तो चार ऑप्शन दे रखा है। तो इसमें से जो सही ऑप्शन दिख रहा है हमें वो ऑप्शन नंबर ए दिख रहा है, कैश। ठीक है, इसके बाद आगे बढ़े तो नेक्स्ट है, देख लीजिए हिंदी में भी लिखा हुआ है गैर व्यापारिक संस्थाओं के अधिकांश लेन देन होते हैं। ठीक है, चार ऑप्शन दिया हुआ है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो नेक्स्ट है question number three. Question number three लिखा हुआ है for the firm interest on capital is, तो चार ऑप्शन इसमें दिया हुआ है। तो कौन सा हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही, हानि। ठीक है, फर्म के लिए पूंजी पर ब्याज है। इसके बाद आगे बढ़े तो question number four, question number four देखिए क्या लिखा हुआ है, increase in the value of fixed assets is term as, तो चार ऑप्शन दिया हुआ है और इसमें से कौन सा ऑप्शन सही हुआ, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही, अस्थायी संपत्तियों के मूल्य में वृद्धि कहलाती है, तो मूल्य वृद्धि। इसके बाद आगे बढ़े तो नेक्स्ट है question number five. Question number five देखिए लिखा हुआ है profit on a revolution is shared among old partner in, तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन फाइव का वो हो जाएगा कौन सा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही, ओल्ड रेशियो। ठीक है, हिंदी में भी लिखा हुआ है देख लीजिए इसमें।
चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें लिखा हुआ है शेयर एप्लीकेशन अकाउंट इज, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही, पर्सनल अकाउंट। इसके बाद आगे बढ़ें तो अंश आवेदन खाता ये हिंदी में है। इसके बाद आगे बढ़ें तो क्वेश्चन नंबर सेवन है, तो क्वेश्चन नंबर सेवन में करा है goodwill is paid to the retiring partner in, ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन होगा, तो ऑप्शन नंबर सेवन का हो जाएगा करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा सही। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका हिंदी में भी देख लीजिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, इसमें लिखा हुआ है sacrificing sacrificing ratio has to be ascertained at the time of, तो क्वेश्चन नंबर एट का जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो आपका हो जाएगा सी सही, ठीक है, सी हो जाएगा करेक्ट। इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट है, हाँ हिंदी में भी त्याग का अनुपात ज्ञात करना होता है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर नाइन, लिखा हुआ है generally debenture are, debentures are, तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, तो इसका हो जाएगा सिक्योर्ड, सुरक्षित। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट है आपका, हाँ ये हो गया। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर टेन, टेन में देखिए क्या लिखा हुआ है, ऋण पत्र का प्रतिफल होता है, तो ऋण पत्र का जो प्रतिफल होता है वो कौन सा हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर इसका जो सही है वो आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, ब्याज, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़े तो क्वेश्चन नंबर आपका इलेवन है, ये दो नंबर का है जो कि सब्जेक्टिव क्वेश्चन है। तो इसमें लिखा हुआ है, हाँ ख्याति के मूल्यांकन के पूंजीकरण विधि का वर्णन करें, ठीक है, describe the capitalisation method of valuation of goodwill, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है what is a capital reserve, ये आपसे पूछ रहा है। इसके बाद आगे बढ़े तो नेक्स्ट है question number thirteen, question number thirteen देख लीजिए, इसमें लिखा हुआ कुछ डाटा भी दिया हुआ है, इसको थोड़ा जूम करके छोटा कर दिए, फोर मार्क्स का है और इसको आपको सॉल्व करना है। चलिए इसके बाद आगे बढ़े तो नेक्स्ट आपका हिंदी में भी देख लीजिए, हिंदी में भी ये रहा क्वेश्चन और उम्मीद है कि आपको क्लीन दिख रहा होगा। चलिए इसके बाद आगे बढ़े तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देख लीजिए, इसमें लिखा हुआ है और इसके बाद आपका ये तो अभी इसको पढ़ लीजिएगा। इसके बाद पहला क्वेश्चन आपका ये रहा, इसमें दो क्वेश्चन है, फर्स्ट है और सेकंड है, ठीक है। हिंदी में भी दिया हुआ है, देखिए हिंदी में भी देख लीजिए। चलिए इसके बाद आगे बढ़े तो नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, तो फिफ्टीन क्वेश्चन देख लीजिए। इसके बाद आगे बढ़े तो नेक्स्ट है आपका हिंदी में भी, तो हिंदी में भी देख लीजिए। चलिए इसके बाद है सिक्सटीन है, सिक्सटीन क्वेश्चन नंबर देख लीजिए, ये रहा आपका सिक्सटीन। और इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट है आपका हिंदी में भी, तो उस सिक्सटीन का ही अभी है, तो इसको देख लीजिए। और ये रहा आपका। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका सेवनटीन, तो ये रहा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, इसको देख लीजिए। और आगे बढ़ें तो हिंदी में भी आपको दिखा रहे हैं, तो ये रहा आपका हिंदी में क्वेश्चन, इसको देख लीजिए। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर एटीन, देख लीजिए क्वेश्चन नंबर एटीन लिखा हुआ है, at the time of admission of a new partner the assets and liabilities were revalued, the following evaluations were made. तो दो क्वेश्चन इसमें दे रखा है, इसको देख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ें तो नेक्स्ट है दो नहीं बल्कि यहाँ पर पांच क्वेश्चन दिए हुए हैं, तो इसको अच्छे से देख लीजिए। इसके बाद आगे बढ़ें, चलिए तो ये आपका क्वेश्चन रहा। चलिए पाँच नहीं छः है क्वेश्चन, तो इसको देख लीजिएगा, छः नंबर का है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका हिंदी में भी है, तो देख लीजिए इसको। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है, हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका ये था, क्वेश्चन नंबर कौन सा था, ये आपका क्वेश्चन नंबर एटीन था। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखते हैं, तो ये रहा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, इसको देख लीजिए। और ये रहा आपका डाटा टेबल दिया हुआ है, इसको देख लीजिए। इसको थोड़ा और जूम कर, आ, करते हैं छोटा, तो ये रहा आपका क्वेश्चन। इस टाइप का हिंदी में भी आपको दिखाते हैं, ये रहा आपका हिंदी में भी क्वेश्चन। चलिए आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है, ये आपका क्वेश्चन नंबर उन्नीस है। इसके बाद है, हाँ, ये रहा आपका, वो तो टेबल दिया होता है, ये आपका क्वेश्चन है एक दो तीन चार और ये रहा पाँच, ठीक है, पाँच नंबर नहीं बल्कि ये आठ नंबर का है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन को अच्छे से देख लीजिए। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है, हाँ, ये रहा हिंदी में भी, तो देख लीजिए इसको। चलिए इसके बाद है क्वेश्चन नंबर बीस, बीस से देख लीजिए। और आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है, हाँ, ये दिया हुआ है कुछ डाटा, इसको देख लीजिए। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन नंबर, ये हिंदी में है। चलिए इसके बाद है क्वेश्चन नंबर आपका, हाँ, सेक्शन बी, ठीक है, सेक्शन पार्ट बी स्टार्ट होता है, ठीक है, वो पार्ट ए में ही था सब। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो ये आपका क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, इसमें लिखा हुआ है discuss the various characteristics of ideal financial statements, तो ये फोर मार्क्स का है, इसको देख लीजिए। और इसके बाद आगे बढ़ें तो और में भी करके दिया हुआ है। चलिए इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर बाईस, calculate debtors turnover ratio from the following information, ये इन्फॉर्मेशन कुछ दिया हुआ है। चलिए इसके बाद आगे बढ़ें तो ये रहा आपका हिंदी में। और आगे बढ़ते हैं तो ये आपका दिया हुआ और करके। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर तेईस में लिखा हुआ है, क्वेश्चन नंबर तेईस में कुछ इस प्रकार क्वेश्चन दिया हुआ है और ये रहा आपका हिंदी में भी। चलिए इसके बाद आपका ये क्वेश्चन नंबर चौबीस जो कि लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, ये रहा आपका हिंदी में, तो देख लीजिए दोनों, ठीक है। तो ये रहा आपका अकाउंट्स का हाँ, Question Paper, जो कि आपके लिए हम सिर्फ इसमें क्वेश्चन आपको दिखाना मेरा मकसद था। इसी तरह से आप चाहते हैं कि और किसी ईयर का अगर आपको नहीं मिल रहा तो आप हमें कमेंट कीजिए, आपके कमेंट को ध्यान में रखा जाता है। और अगर आप चाहते हैं इसका solution तो भी बताएगा, जल्द ही इसका solution भी अपलोड किया जाएगा। बाकी सब्जेक्ट का भी अपलोड किया हुआ, आप उसको भी जा कर के देखिए। इसी तरह से हमारे चैनल पर बने रहिए, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।